Hello everyone, this is Aakanchha Rai and here we are back again in a video for chapter Reproduction in Plants. ठीक है, तो ऑलरेडी हमने कुछ वीडियोस डिस्कस कर लिए हैं इस चैप्टर के, जिसमें हमने जो प्रीवियस पार्ट्स थे हमारे starting from asexual reproduction, then going to vegetative propagation and finally हमने स्टार्ट कर लिया अपने थर्ड पार्ट में अबाउट सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, जिसमें हमने बेसिक चीज़ों को पढ़ लिया। ठीक है, आज के इस टॉपिक में हम स्टार्ट कर रहे हैं with this term which is pollination. Pollination कोई नया टर्म नहीं है आप लोगों के लिए, आपने पढ़ा हुआ है। इसका डेफिनेशन तो एकदम से क्लियर कट आपके माइंड में सेट होगा, which is what the transfer of pollen grain from the anther to the stigma. ठीक है, तो क्या है पॉलन ग्रेन का transfer from anther to the stigma. मैंने आपको बताया था कि एंथर कौन सा पार्ट है, मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट, और स्टिग्मा किसमें होता है, फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट में। दोनों रिप्रोडक्टिव पार्ट के स्ट्रक्चर है। एंथर को हम बोलते हैं मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट का स्ट्रक्चर और स्टिग्मा को फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट का स्ट्रक्चर। एंथर मैंने आप लोगों को दिखाया था ना डायग्राम में, रिमेंबर the diagram, ऐसे करके था, जो ये पार्ट था उसे हम फिलामेंट कह रहे थे और इस पार्ट को एंथर कह रहे थे। सिमिलरली जब फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट हमने पढ़ा था तो ये ऐसा पार्ट था और ये नीचे ओवरी थी, जिसमें इसे मैंने कहा था जो स्टेज लाइक एरिया है, प्लेटफॉर्म है एक तरह का, उसको हम कहते हैं स्टिग्मा। ओके, तो ये पार्ट हो गया हमारा for the definition of pollination. Now coming to next line which is pollen grains are transferred either from anther to the stigma of same flower, तभी हम कहेंगे सेल्फ सेल्फ पॉलिनेशन। अभी हमने क्या पढ़ा लास्ट क्लास में, अगर नहीं पढ़ा है तो आप प्लीज जाके पहले उस वीडियो को पढ़ लो, तभी इस टॉपिक को अच्छे से समझ पाओगे। ठीक है, हमने वहां पढ़ा था यूनिसेक्सुअल और बाइसेक्सुअल फ्लावर, रिमेंबर। तो वहां पर क्या पढ़ा था कि या फ्लावर में या तो दोनों पार्ट होंगे, that is mail और रिप्रोडक्टिव पार्ट दोनों होंगे, तो उन्हें हम बाइसेक्सुअल कहेंगे, या फिर या तो मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होगा या तो फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होगा, तो उसे हम यूनिसेक्सुअल कहते हैं। अब यहाँ पर टेल मी कि अगर सिर्फ एक पार्ट प्रेजेंट है मेल या फीमेल, तो क्या वहाँ पर सेल्फ पॉलिनेशन हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। जहाँ सेल्फ पॉलिनेशन में लिखा हुआ है कि सेम फ्लावर, अरे अगर सेम फ्लावर में दोनों चीज़ प्रेजेंट ही नहीं है तो कैसे सेल्फ पॉलिनेशन हो पाएगा? नहीं हो पाएगा ना। तो समझ में आया यहाँ पर हम डिफरेंस कैसे करते हैं। यहाँ पर लिखा है इधर from anther to stigma of the same flower, तो हो गया सेल्फ पॉलिनेशन। और अगर दूसरे फ्लावर पे होगा on a different plant of the same kind, same kind का मतलब मान लो आ, दूसरे कोई रोज़ का ही प्लांट है, दो रोज़ का प्लांट हमने बना दिया, तो इसके एंथर से ये वाले प्लांट का जो पॉलन ग्रेन है, यहाँ के एंथर से अगर इस फ्लावर के स्टिग्मा पे आए तो ये हो जाएगा क्रॉस पॉलिनेशन। सेम काइंड ही होना चाहिए, ऐसा नहीं कि रोज़ है तो मैरीगोल्ड पे चला गया, नहीं, रोज़ है तो रोज़ पे ही जाएगा, मैरीगोल्ड है तो मैरीगोल्ड पे ही जाएगा, वीट है तो वीट पे ही जाएगा। तो ठीक है, और डिफरेंट प्लांट पे जा सकता है पर प्लांट सेम काइंड का होना चाहिए। समझ में आई बात? ओके, चलो, तो क्रॉस पॉलिनेशन और सेल्फ पॉलिनेशन क्लियर हो गया। मूव करते हैं, नेक्स्ट देखते हैं डायग्राम क्या है। तो पहला डायग्राम जो है वो शो कर रहा है सेल्फ पॉलिनेशन। यहाँ पर देखो, यहाँ पर पॉलन ग्रेन लिखा हुआ है, यहाँ पर लिखा हुआ है pistil of the same flower collect pollen. Pistil में क्या होगा, स्टिग्मा होगा, तो वो ये पॉलन को कलेक्ट कर लिया, तो ये हो गया सेल्फ पॉलिनेशन। यहाँ पर आ जाओ क्रॉस पॉलिनेशन में, तो ये हो गया पॉलन ग्रेन। यहाँ लिखा है pollen from stamen stick to a bee. अभी ये जो मधुमक्खी है वो बड़ी सुंदर, उसने देखा बड़ा सुंदर सा फूल है ये, तो, तो उसको अट्रैक्टिव लगा, वो आके बैठ गई। कहाँ पर? ये एंथर वाला जो पार्ट है, ये जो हमने पढ़ा था, यहाँ पर आके बैठ गई। क्लियर? तो यहाँ पर जो पॉलन ग्रेन होगा इस एंथर में, वो इस बी के पैर में स्टिक कर गया। क्लियर? अब ये बी जो है वो फिर उड़ेगी यहाँ से, यहीं बैठे तो रहेगी नहीं ना, इसको कौन सा यहाँ पर घर खरीदना है, प्लॉट खरीदना है, नहीं। तो यहाँ से ये उड़ के किसी और प्लांट में भी जाएगी और इसी जो ये फ्लावर है, मान लो कि ये कोई भी ए प्लांट है या रोज़ ही मान लो, रोज़ नहीं दिख रहा है, मैं एग्जाम्पल बता रही हूँ, तो ये वापस से किसी और प्लांट में भी जाएगी, रोज़ के प्लांट में घूमना फिरना इसका काम है। तो जब यहाँ ये पहुँची ना, तो देखो यहाँ लिखा हुआ है, ऑल्दो मैंने लिखा हुआ थोड़ा उड़ा दिया है, जिसको उड़ाना नहीं चाहिए था। देखो यहाँ third point, pollen on the bee sticks to a pistil of a flower on the other plant plant. तो ये जो बी है, अच्छा ये पॉइंट टू था ना, ये पहले पढ़ लेते हैं। The bee travels to another plant of the same type, किसी और प्लांट पे गई पर सेम टाइप में। भाई रोज पे बैठी थी तो रोज के दूसरे प्लांट पे गई पर रोज पे ही गई। तो यहाँ पर जब जाके बैठी तो इसके जो पैर में पॉलन ग्रेन था वो कहाँ आ गया, वो इस फ्लावर के स्टिग्मा पे आ गया। स्टिग्मा मैंने क्या बताया था, फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट, और वो प्लेटफॉर्म की तरह होता है, बोलता है आजा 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 पॉलन ग्रेन दे दो मुझे। तो ये हो गया कहानी, ये हो गई कहानी क्रॉस पॉलिनेशन की। क्लियर है? चलो फिर आगे मूव करते हैं, pollinators इन नेचर। अभी हमने पॉलिनेशन पढ़ा, what are pollinators then? जो पॉलिनेशन करवाने में हेल्प करते हैं उनको हम pollinators कहते हैं। समझ में आई बात? पॉलिनेशन हमने पढ़ा, transfer of anther from pollen grain from anther to stigma. तो जो ये पॉलन ग्रेन को एंथर टू स्टिग्मा ले जाने का काम करते हैं ना, उनको हम पॉलिनेटर्स कहते हैं। अभी वहां पर किसने हेल्प की थी? बी ने हेल्प किया, ठीक है, हनी बी था मान लो, मधुमक्खी है, उसने हेल्प किया क्या, एक जगह पे गया, वहां से पॉल, उसे पता भी नहीं है, वो थोड़े वैसा कर रहा है, अच्छा आ जाओ मैं थोड़ा हेल्प कर देता हूँ दूसरों की, नहीं नहीं नहीं, वो अपने काम के लिए गया, पर उसके पैर में वो स्टिक कर गया पॉलन ग्रेन। ऐसा बनाया है इस नेचर ने, इतना सुंदर सुंदर सब कुछ बनाया है, इतने आइडियाज रखे हैं, है ना, क्रिएटिव, कि वो ऐसा बना दिया कि वो स्टिक करके चला जाए हनी बी के पैर के साथ। तुम तो ले नहीं जाओगे, पर ले तो जाना है हमें, पहुंचाना तो है हमें। तो वहां पर वो हनी बी क्या हो गया, पॉलिनेटर हो गया। समझ में आया? अब देखते हैं हम लोग यहाँ पर सेंटेंस को। तो okay, the process of pollination requires pollinator, obviously चाहिए, ऐसा जादू से हो नहीं जाएंगी चीजें। Pollinators are agents that carry और transfer the pollen grain from an anther to stigma. Pollination का जो डेफिनेशन है वही है, यहाँ पर सिर्फ ऐड कर दिया हमने एजेंट। क्लियर? अब यहाँ पर एग्जाम्पल देखें तो विंड, हवा, हवा भी क्या करता है, उड़ा ले जाता है पॉलन ग्रेन को, उड़ के दूसरे प्लांट में चले गए, ठीक है। Wind, bees, butterflies, insect, bird, rats, bat, सब क्या है, pollinators. क्लियर? हम भी एक्ट करते हैं पॉलिनेटर की तरह, हम आम तोड़ के ला रहे हैं अगर पेड़ से और हम उसको कहीं और थ्रो कर दे रहे हैं, तो हमने भी तो क्या किया ना, सीड को वन प्लेस से दूसरे प्लेस पे ले गए। ऑल्दो हम तो कहीं भी फेंक देते हैं, हमें क्या मतलब, बी तो बेचारा एक जगह से उड़ के दूसरे जगह फूल पे ही जाके बैठता है, पर हम तो नहीं वैसे ना उतने अच्छे। चल, तो ये सारी चीज़ें हो गई। अब यहाँ पर नेक्स्ट लाइन देखो, in some aquatic plants water is an agent of pollination. Water भी फ्लो करता है, तो वो अपने फ्लो के साथ, है ना, अपने वेव के साथ वो सीड को लेते जाता है। जैसे कोकोनट की ही बात कर लो, तो वो पानी में गया तो वो क्या है, एक जगह से दूसरी जगह वहाँ उसको कौन ले जा रहा है, शिप तो नहीं आके उठा के ले जा रहे हैं, तो वहाँ पर वाटर वेव जो है वो हेल्प करते हैं। क्लियर? ओके, मूविंग टू, अच्छा यहाँ पर सारे सुंदर सुंदर डायग्राम दिए हुए हैं, honey bee, butterfly, bird, bat, आप सारे डायग्राम बना लेना। क्या मैम अब सारे डायग्राम बनाए, सुंदर है, बना लेना। चलो, pollen grains are very light and are microscopic in size. Light का मतलब लाइट बल्ब नहीं, लाइट का मतलब यहाँ पर वेट से है, उसका वजन, वेट, ठीक है, बहुत हल्के होते हैं। लाइट का मीनिंग बहुत हल्का, माइक्रोस्कोपिक का मतलब कि इतने छोटे होते हैं कि खुली आंख से नहीं दिखेंगे, हमें माइक्रोस्कोप यूज करना पड़ेगा। माइक्रोस्कोप यूज करते हैं हम बहुत छोटे छोटे चीज़ों को देखने के लिए। आपने बैक्टीरिया पढ़ा है, वायरस सुन रहे हो आप, ये सारे चीज़ क्या है, बहुत छोटे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, इनको हम नहीं देख पाते हैं, तो इनके लिए हम माइक्रोस्कोप यूज करते हैं। Okay, They contain the male reproductive cell. अब भाई पॉलन ग्रेन कहाँ से आया? एंथर से ना, तो वो मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट था, तो वो क्या कंटेन करते हैं? मेल रिप्रोडक्टिव सेल, याद रखना है pollen grain. Fine. Each pollen grain has a distinctive outer wall that is tough and resistant to decay. याद रखना ये पॉइंट भी, अगर ये पॉलन ग्रेन है ना तो इसका जो आउटर वॉल होता है ना बहुत टफ होता है, इनफैक्ट सबसे टफेस्ट मटेरियल कंटेन करता है ये, क्योंकि इसको बहुत सारे ना, अ, हार्श कंडीशन टॉलरेट करने होते हैं। क्लियर है? तो अगर तुरंत तुरंत खराब होने लगेगा तो दिक्कत हो जाएगी, है कि नहीं? ये इतने टफ होते हैं ना कि कई साल तक ये खराब नहीं होते। कई साल तो मैं फिर भी बहुत कम बोल रही हूँ, आप जितने ईयर्स इमेजिन करो, ये जो ऊपर का सबस्टांस होता है ना जिसको बोल रहा है tough and resistant to decay, मतलब सड़ते नहीं है, वो बहुत टाइट वो होते हैं, बहुत स्ट्रांग होते हैं, बहुत टफ होते हैं, तो अंदर जो चीज़ें उसको पूरी तरह से सेफ रखते हैं। ठीक, the patterns present on this outer wall, ये जो बाहर के वॉल पे पैटर्न प्रेजेंट होते हैं ना, ये डिस्टिंक्टिव होते हैं स्पीसीज ऑफ प्लांट के लिए। मान लो रोज़ है तो उसके लिए डिस्टिंक्ट अलग हुए, मैंगो है उसके लिए अलग, गुआवा है उसके लिए अलग, तो डिस्टिंक्ट होते हैं। हर, हर किसी का अपना एक कैरेक्टर होता है ना, वैसा ही टाइप समझ लो। जैसे हर ह्यूमन को हम कहेंगे अलग है, उनको तो हम देख के बता सकते हैं, पर यहाँ पर तो हम देख के नहीं बता पाएंगे छोटू छोटू से, लेकिन इनमें कुछ ऐसे कैरेक्टर्स होते हैं जो क्या करते हैं, इनको पैटर्न जो है वो डिस्टिंक्ट करते हैं, स्पेसिफिक करते हैं। अच्छा ये रोज़ का है, अच्छा ये गुआवा का है, ऐसा। फाइन, ठीक है। अब हम देखते हैं इसमें, तो here you can see the wind pollinated flowers have their anthers situated at a higher level than the petals. Petals क्या थे, पेटल्स क्या थे याद करते हैं तुरंत। तो देखो ये क्या है, अरे अरे this one, ये पेटल्स ही तो है ना, मैंने बनाया सुंदर सुंदर पंखुड़ी जिन्हें कहते हैं। तो जब विंड पॉलिनेटेड फ्लावर्स होते हैं, मतलब जिनको, अ, जो बहुत लाइट वेटेड है, बहुत हल्के हैं, जो विंड से ही पॉलिनेट होते हैं, उनका जो एंथर होता है ना वो क्या होगा, मान लो कि ये क्या है, स्टेमन है ना, पूरा दिख रहा है हमें, तो ये पार्ट मैंने बताया था एंथर होता है, तो ये जो होता है ना ये पेटल से थोड़ा ऊपर हाइट पे रहता है। ठीक है, ये पेटल से क्या होंगे थोड़े ऊपर, ताकि ना पेटल्स इनको कवर करके ना रहे। कवर करके रहेगा तो हवा चलेगी तो बचा लेंगे ना, घर के अंदर हम होते हैं बच जाते हैं, घर के बाहर होंगे तेज हवा चलेगी उड़ जाएंगे। ऑल्दो हमारा वेट ज़्यादा नहीं उड़ेंगे, साइक्लोन आएगा तभी उड़ेंगे, लेकिन ये हल्के हल्के होते हैं तो इनको तुरंत उड़ना है, नहीं नहीं हमको कोई ऑब्स्टेकल नहीं चाहिए, अभी पेटल आके परेशान करेगा, हमको जाना है तो जाना है। तो उस कारण से इन जो इनका पोजीशन होता है वो हायर लेवल होता है then the petal. समझ में आई बात? इसके कारण जो पॉलन ग्रेन है ना इजिली विंड के थ्रू उड़ जाते हैं, फूको उड़ गए। ठीक, यहाँ पर the insect pollinated flowers, तो इंसेक्ट वाले केस में क्या होता है भाई, बड़े सुंदर सुंदर फूल होते हैं और उनमें नेक्टर ग्लैंड होता है, भर भर के नेक्टर रिलीज करते हैं। क्यों? नेक्टर को हम क्या कहते हैं? स्वीट लिक्विड, मीठा मीठा लिक्विड, ठीक है। तो वो क्या करता है, जो फ्लावर का कलर है, जो उसकी खुशबू है, जो नेक्टर ग्लैंड है, वो इंसेक्ट को अट्रैक्ट करता है और उस रीजन से इंसेक्ट जो है वो आते हैं। क्लियर हो गई ये बात। तो यहाँ पर हम लोग डायग्राम देख लें तो pollen grains of some flowering plant, यहाँ पर पॉलन ग्रेन का आप स्ट्रक्चर देख सकते हो, कितने क्रिएटिव क्रिएटिव स्ट्रक्चर हैं, बड़े सुंदर सुंदर भी हैं, है ना। ओके, मूव करते हैं यहाँ पर, तो विंड पॉलिनेटेड फ्लावर दिख रहा है आपको, ये सब उड़ जाएंगे, जैसी ही हवा आएगी ना ये सब उड़ जाएंगे एकदम से, ठीक है। और यहाँ पर इंसेक्ट पॉलिनेटेड फ्लावर, तो येलो कलर कर दिया है, सुंदर बना दिया है, तो ये क्या होगा, इंसेक्ट पॉलिनेटेड फ्लावर, ठीक है। तो ये पूरा पार्ट हो गया हमारा पॉलिनेशन का। नेक्स्ट क्लास में we will go for our next topic which is fertilization. Till then stay safe, take care and bye bye everyone.